नरेंद्र मोदी दिखाई दिए हैं और इस तरह की तस्वीरें देश को मजबूत करती हैं, देश के सेना के मनोबल को बढ़ाती हैं और खासतौर पर वायुसेना की ताकत से रूबरू कराती हैं संपूर्ण विश्व को। और ये चुनौती देती है कि भारत अब पहले जैसा भारत नहीं, ये है तेजस वाला भारत, यह है नया भारत।
देश की अखंडता को दिखाती हुई, देश की मजबूती को दिखाती हुई ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। ये देखिए, प्रधानमंत्री जब यहाँ पर तेजस के बाहर जब थे उस वक्त, और जब तेजस के अंदर वो बैठे हुए थे और उन्होंने आप देखिए कि थम्स अप करते हुए दिखाया। ये जो तस्वीरें ये मजबूती की पूरी दुनिया में ये दिखाती हैं कि हमारा कैसे डंका बज रहा है, भारत का डंका कैसे बज रहा है। प्रधानमंत्री काफी खुश नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री आप देखिए ये तस्वीरें जो आपको दिखा रहे हैं, ये जूम करके इसलिए दिखा रहे हैं।
खुशबू, ये तस्वीरें बेंगलुरु की हैं, ये तस्वीरें बेंगलुरु की हैं जहां पर लड़ाकू विमान तेजस में प्रधानमंत्री ने उड़ान भरी है। बेंगलुरु में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जिसे एचएएल कहा जाता है, वहां पर फैसिलिटी के दौरान वो गए थे और पीएमओ ने यही बताया है कि तेजस जेट की मैन्युफैक्चरिंग हब जो है वहां का निरीक्षण करने जब प्रधानमंत्री पहुंचे तो वहां पर मौजूद रक्षा उत्पादों के स्वदेशी उत्पादन पर वो लगातार जोर देते रहते हैं। इसी बीच वहां पर तेजस उन्हें दिखा और उन्होंने तेजस में उड़ान भरी। उन्होंने बताया कि कैसे उनकी सरकार ने भारत में रक्षा उपकरणों के विनिर्माण और उसके निर्यात को बढ़ावा दिया है। अब हम लोगों से मांगते नहीं हैं बल्कि लोगों को प्रोवाइड करते हैं टेक्नोलॉजी। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी लिखा है कि मैंने आज तेजस में उड़ान भरते हुए अत्यंत गर्व के साथ ये महसूस किया कि हमारी मेहनत रंग ला रही है। हमारी मेहनत और लगन के कारण हम आत्मनिर्भरता के क्षेत्र में विश्व में किसी से भी कम नहीं है। भारतीय वायुसेना, डीआरडीओ और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एचएएल के साथ ही समस्त भारतवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहा है, लोग इसे शेयर भी कर रहे हैं, क्योंकि ये तस्वीरें महज देश के प्रधानमंत्री की या हमारी बढ़ती रक्षा उत्पादों की तस्वीर नहीं है, ये है हमारी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की तस्वीर, ये है हमारी बढ़ती सुरक्षा की तस्वीर, ये है विश्वगुरु बनते भारत की तस्वीर और ये है नए भारत की तस्वीर जो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता बल्कि ऐसी उड़ान भरता है कि पूरा विश्व उसकी ओर टकटकी लगाए देखता है।
तो तस्वीरें भी आपको दिखाई और प्रधानमंत्री ने उसके बाद ट्वीट।